नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, चाणक्य नीति चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं, जिस प्रकार पर पुरुष से गर्भ धारण करने वाली स्त्री शोभा नहीं पाती, उसी प्रकार गुरु के चरणों में बैठकर विद्या प्राप्त ना करके इधर उधर से पुस्तकें पढ़कर जो ज्ञान प्राप्त करते हैं वो विद्वानों की सभा में शोभा नहीं पाते, क्योंकि उनका ज्ञान अधूरा होता है, उसमें परिपक्वता नहीं होती और अधूरे ज्ञान के कारण ही वो शीघ्र ही उपहास का पात्र बन जाते हैं। आगे दोस्तों चाणक्य जी बताते हैं, उपकार का बदला उपकार से देना चाहिए और हिंसा वाले के साथ हिंसा करनी चाहिए। वहां दोष नहीं लगता, क्योंकि दुष्ट के साथ दुष्टता का व्यवहार करना ही ठीक रहता है। दोस्तों, तप में असीम शक्ति है। तप के द्वारा सभी कुछ प्राप्त किया जा सकता है। जो दूर है, बहुत अधिक दूर है, जो बहुत कठिनता से प्राप्त होने वाला है और बहुत दूरी पर स्थित है, ऐसे साध्य को तपस्या के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए जीवन में साधना का विशेष महत्व है। इसके द्वारा मनोवांछित सिद्धि प्राप्त की जा सकती है। दोस्तों, चाणक्य जी कहते हैं, लोभ से बड़ा अवगुण क्या है? पर निंदा सबसे बड़ा पाप है, सत्य सबसे बड़ा तप है और मन की पवित्रता सभी तीर्थों में जाने से उत्तम है। सज्जनता सबसे बड़ा गुण है, यह सबसे उत्तम अलंकार है और उत्तम विद्या ही सबसे श्रेष्ठ धन है और अपमान यानी अपयश मृत्यु के समान सर्वाधिक कष्टकारक होता है। दोस्तों, शक्तिहीन मनुष्य साधु होता है, धनहीन व्यक्ति ब्रह्मचारी होता है, रोगी व्यक्ति देवभक्त होता है और बूढ़ी स्त्री पतिव्रता होती है। चाणक्य जी कहते हैं, अन्नदान और जलदान से बड़ा कोई दान नहीं है। द्वादशी तिथि के समान कोई अन्य तिथि नहीं है। गायत्री मंत्र के समान कोई अन्य मंत्र नहीं और माता के समान कोई दूसरा देवता नहीं।
दोस्तों, पति की आज्ञा के बिना जो स्त्री उपवास और व्रत करती है वो अपने पति की आयु को कम करने वाली होती है, अर्थात पति को नष्ट करके सीधे नरक लोक जाती है। दोस्तों, चाणक्य जी बताते हैं, स्त्री ना तो दान से, ना सैकड़ों उपवास और व्रत से, ना तीर्थाटन करने से उस प्रकार से शुद्ध हो पाती है जैसे वो अपने पति के चरण जल से शुद्ध होती है। दोस्तों, हाथ की शोभा दान देने से होती है, ना कि कंगन पहनने से। शरीर की शुद्धि स्नान से होती है, ना कि चंदन लगाने से। बड़ों की तृप्ति सम्मान से होती है, ना कि भोजन कराने से। और शरीर की मुक्ति ज्ञान से होती है, ना कि शरीर का श्रृंगार कराने से। दोस्तों, NTV motivation के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.